नमस्कार दोस्तो, आउसी के चैनल में आपका स्वागत है, आज हम काना जी का ये खुबसूरत सा पुशाग बनाएंगे, मैंने इसे दो नमबर काना जी के लिए बनाया है, आप इसी विदि से चाहें तो किसी भी नमबर के काना जी का पुशाग बना सकते हैं, यदि आपको ये पुशाग अच्छा लगता हो, तो क्रिपया इसे लाइक करें, चैनल पे पहली बार आया है, तो क्रिपया चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रस करें, ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले, तो चलिए फ्रेंस, हम पुशाग बनाते हैं, पहले हम कानाजी की चूली बनाएंगे, तो चूली बनाने के लिए हम सिंगल बुल से 14 फंदे डालेंगे, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारा, बारा, तेरा और चौदा, तो हमने 10 नंबर की सराई पे 14 फंदे डाल लिए, और अब हम सभी फंदे सीधा बुन लेंगे, तो हमने सभी फंदे सीधे बुन लिए, रॉंग साथ से भी हम सभी फंदे सीधा ही बुन लेंगे, तो हमारा दो लाइन कम्प्लीट हो गया इसी तरह चाह लाइन और हम बुनेंगे सामने से भी सीधा और रॉंग साइट से भी सीधा दोनों तरफ से सीधा सीधा बुनते हुए हम टोटल छे लाइन कम्प्लीट करेंगे तो छे लाइन कंप्लीट करके मैं आपको दिखाते हूँ तो देखिए फ्रेंट्स छे लाइन कंप्लीट हो गया है और तीन उल्टे फंदों की धारिया आ गई है तो ये सात्वा लाइन है और अब हम सात फंदे सीधे बनेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, सात और दूसरी सलाई पे भी सात फंदे बचे हुए हैं तो अब हम यहाँ पे अपना दूसरा कलर अटैश करेंगे और इन सात फंदों को भी सीधा बनेंगे तो अब यहाँ पे हमारा दो पार्ट हो गया है अब इन दोनों पार्ट को अलग-अलग हम दोनों तरफ से सीधा बुनते हुए तीन धारियों के बाद दो, चार, छे, आठ, दस, बारा, चौदा और यह की यह पनदरा यानि कि तेस लाइन कम्प्लेट हो चुका है अब हम यह हमारी चौली कम्प्लेट हो गई है तो अब हम इन साथ फंदों को दूसरी सलाई में ऐसे उतार लेंगे और फिर यहां से हम बुनाई करना शुरू करेंगे अब हम प्रत्येक फंदे में तीन फंदा बनाएंगे सीधा बुनेंगे, उन अपनी ओर करेंगे, फिर इसी में सीधा नेक्स्ट फंदे में सीधा बुनेंगे, उन अपनी ओर करेंगे, फिर सीधा अब हम यहां से फंदे उठाएंगे इसके लिए हमें इन फंदों को खुलना होगा तो इन्हें खुलना बहुत ही आसान है तो यहां देखिए यह हमारे एक धारे गई है तो बस हमें इनको ऐसे उठाना है और खीच देना है ध्यान से देखिएगा यह हमारे फंदे खुलते जा रहा है तो इसी तरह सावधाने से खीचते हुए हम सभी फंदे खुल देंगे लास्ट वाले फंदे में देखिए यह अंदर से धागा है निकला हुआ है तो इसे से खीचते हुए सावधाने से हम खुल देंगे और यह हमारे चौदा फंदे हो गया है जिने हम एक दूसरी सलाई पे उठा लेंगे देखिए फ्रेंट्स हमने सभी चौदा फंदे दूसरी सलाई में उठा लिये अब हमें इन सभी फंदों में भी एक फंदे से तीन तीन फंदे बनाने होंगे एक सीधा बुना उन अपनी उरकिया फिर इसी फंदे में एक और सीधा नेक्स फंदा सीधा बुना उन अपनी उरकिया और इसी फंदे में एक और सीधा फंदे तो प्रतेक फंदे से हम 3-3 फंदा बुन लेंगे तो हमने सभी 14 फंदों में 1 फंदे से 3-3 फंदे बना लिया है अब ये हमारा दूसरे साइट का फंदा बचा हुआ है तो फिर हम इन 7 फंदों को भी पहले हम इसको ऐसे जोड़ लेते हैं और इन 7 फंदों में भी प्रतेक फंदे को 3-3 बार बुनेंगे सीधा बुनेंगे फिर उन अपनी और फिर इसे में सीधा और रॉंग साइट से भी हम सभी फंदों को सीधा ही बुन लेंगे तो हमारे पास 14 फंदे थे और दूसरी साइट से भी हमने 14 फंदे उठा लिये यानि हमारे पास 28 फंदे हो गए और प्रतेक फंदे में हमने तीन बार एक फंदे से तीन फंदे बना लिये तो इस समय सलाई पे टोटल 84 फंदे हैं 84 स्टीच और हमें 81 इस तीच चाहिए यानि कि हमें तीन फंदे घटाने होंगे तो हम थोड़ी थोड़ी दूर पे इन दो फंदो को एक साथ लेंगे और एक कर लेंगे तो हमारा एक फंदा घट गया इस तरह थोड़ी थोड़ी दूर पे हम हमें तीन फंदे घटाने हैं 84 फंदे टोटल हैं और हमें 81 फंदे चाहिए तो हमें तीन फंदे घटाने होंगे तो एक फंदा हमने घटा लिया है अब ये देखिए दो फंदो को एक साथ लिया एक सीधा फंदा बनाया तो दीर दूसरा फंदा भी घट गया इसी तरह हम एक और फंदा घटा लेंगे तो यहां पर हमने अपना तीसरा फंदा भी घटा लिया यानि अब सलाई पर 81 फंदे 81 स्टीचे रह गया है और हमने यह लाइन कंप्लीट कर लिया अब हम सामने की तरफ हैं तो हम पहरा फंदा स्टिप करेंगे नौ फंदे सीधा बनेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ और अगले फंदे को हम उल्टा बनेंगे फिर उन दूसरी और नौ फंदा सीधा चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ और दसमा फंदा उल्टा नौ फंदे सीधे और दसमा फंदा उल्टा इसी तरह बनते हुए हम पूरी लाइन कंप्लीट कर लेंगे तो लाइन कंप्लीट करके मैं आपको दिखाते हूँ अब ये हमारा रॉंग साइड है तो पहला फंदा हम स्लिप कर लेंगे फिर अब देखिए ये नौ फंदे हमने इस साइड से सीधे बने थे तो चार फंदा हम सीधा बनेंगे एक, दो, तीन, चार और पहला फंदा उल्टा फिर उन दूसरी और चार फंदे सीधे एक, दो, तीन, चार तो पहला फंदा हमने स्लिप किया था और ये नौ फंदों में से जो हमने इदर से सीधे बने थे चार फंदा सीधा, पाचवा फंदा उल्टा और फिर चार फंदे सीधे हो गए अब देखिए ये हमने इदर से उल्टा बना था यहाँ देखिए सीधा है तो इसे हम यहां से सीधा ना बुलके एक लाइन नीचे आएंगे देखें जो यह छेट दिखाए दे रहा है हमें वहां से इसे सीधा बुलना है एकलाए नीचे से तब सीधा फिर चार फंदे सीधे अब ये हमारे नो फंदे जो हैं हमने इधर से सीधे बुने थे तो उन नो फंदों में से चार फंदे सीधे दो तीन चार अब ये देखिए ये हमारा सीधा वाला फंदा है तो इसे हम एक लाएन नीचे आएंगे और तब सीधा बुनेंगे और फिर नो सीधे फंदों में से चार फंदा सीधा एक दो तीन चार और पाच वा फंदा उल्टा फिर चार फंदे सीधे एक दो तीन चार और जो इस साइड से सीधा फंदा दिखाए दे रहा है उसे सलाइव यहां से सीधा ना बुनके हम एक लाएन नीचे आएंगे और तब सीधा बुनेंगे और नौ फंदों में से चार फंदा सीधा और पाश्वा फंदा उल्टा तो इसी तरह बुनते हुए हम पूरी लाइन कम्प्लीट कर लेंगे चार फंदे हमने सीधे बुने, पाचवे फंदे को हमें उल्टा बुनना है, और लास्ट में अब ये पाच फंदे बचेंगे, तो इन्हें हम सीधा बुनेंगे, तो इस तरह हमने ये दूसा लाइन कम्प्लीट कर लिया, रॉंग सैट से ये दूसा लाइन कम्प्लीट कर लिय अब हम फिर सामने की तरफ हैं तो पहला फंदा स्लिप करेंगे चार फंदा सीधा बनेंगे एक दो तीन चार और पाचवा फंदा देखिए ये सीधा फंदा है तो इसे हम एक लाइन नेचे से तब सीधा बनेंगे फिर चार फंदे सीधे एक दो तीन चार और पाचवा फंदा उल्टा फिर चार फंदे सीधे एक दो तीन चार और देखिए ये सीधा फंदा आ गया तो इसे हम एक लाइन नेचे से सीधा बनेंगे फिर चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, और पाश्वा फंदा उल्टा, फिर उन दूसरी ओर, चार फंदा सीधा, एक, दो, तीन, चार, और जब सीधा फंदा आ जा रहा है, तो उसे हम एक लाइन नीचे से तब जाके सीधा बुन रहा है, और फिर नौ फंदों में से, चार फंदा सीधा, और पाश्वा फंदे को उल्टा, उन दूसरी ओर, चार फंदा सीधा, और देखिए, अब सीधा फंदा आ गया है, तो उसे एक लाइन नीचे से जाए, से हम सीधा बुनेंगे, एक लाइन नीचे आके तब सीधा बुनेंगे, फिर चार फंदा सीधा और पांचवा फंदा उल्टा तो इसी तरह करते हुए हम पूरी लाइन कम्प्लीट कर लेंगे देखिए फ्रैंट्स ये दोनों तरफ से एक जैसा ही बन रहा है सीधे वाले फंदे को हम एक लाइन नीचे से सीधा बुन रहा है और उल्टे फंदे को नार्मली उल्टा जितने सीधे फंदे हैं उन्हें हम एक लाइन नीचे से सीधा बुन रहा है और उल्टे फंदो को नार्मली उल्टा ऐसा हम दोनों साइड से कर रहा है तो हम दस लाइन ये उल्टे फंदों की दस लाइन बनाएंगे दोनों तरफ से सीधे वाले फंदे को हम एक लाइन नीचे से सीधा बनेंगे और उल्टा फंदा जो ये है उल्टा फंदा उसे हम नार्मली उल्टा बनेंगे तो हम कुल दस लाइन कम्प्लेट करेंगे तो हमारा घेरा त्यार हो जाएगा तेखिए फ्रेंड्स इसी तरह हम बड़े नमबर के कानाजी का और छोटे नमबर के कानाजी का भी पुशाक बना सकते हैं इसे विधी से तो चर यह देखते हैं कि यह हम कासे बनाएंगे तो दो नमबर के लिए हमने चोली में 14 फंदे डाले थे तो एक नमबर के लिए यहाँ पे 12 फंदे हो जाएंगे और जीरो नमबर के लिए 10 फंदे तो देखिए जीरो नमबर के लिए 10 फंदे एक नमबर के लिए 12 फंदे, 2 नमबर के लिए 14 फंदे, 3 नमबर के लिए 16 फंदे, 4 नमबर के लिए 18 फंदे यानि हर एक कानाजी के लिए 2 दो फंदे बढ़ते जाएंगे तो एक साइट में हमारे मालिजे 0 नमबर कानाजी के लिए 10 फंदे हुए तो हम तो चोली बढ़ने के बाद घेरे के लिए 10 फंदे इधर से हो जाएंगे और 10 फंदे इस साइट से यानि 20 फंदे हो जाएंगे यहां पे हमारे बीस फंदे हो जाएंगे और हम परतेख फंदे के से 3 फंदे बढ़ा दे रहे हैं तो यह हो जाएंगे 60 फंदे एक नंबर खाना जी के लिए 24 फंदे और इसका हमें 3 गुना करना है तो यह हो जाएगा 72 फंदे दो नमबर खाना जी के लिए हमारे 28 फंदे हो जाएंगे और हमें प्रतेक फंदे को प्रतेक फंदे को तीन बार बुनना है तो ये हो जाएगा 84 फंदे इसी तरह तीन नमबर खाना जी के लिए 32 फंदे उन्हें तिगना करना है और ये हो जाएंगे 96 फंदे चार नबर कानाजी के लिए 36 फंदे उन्हें हमें तिगुना करना है ये हो जाएंगे 108 फंदे तो घेरे में हमारे घेरे में हमारे देखिए पहरा फंदा हमने स्लिप किया था और फिर 9 फंदे सीधे उने थे तो हमें इसमें 10 के multiple फंदे चाहिए और 1 फंदा एक्स्ट्रा 10 के multiple फंदे 1 फंदा एक्स्ट्रा दो नबर कानाजी के लिए हमारे पास 84 फंदे थे हमने 3 फंदे माइनस कर दिये तो हो गए 81 फंदे अब हमें 0 नमबर काना जी के लिए 60 फंदे हैं हमें चाहिए 10 के multiple फंदे और 1 फंदा extra तो हम इसमें plus 1 कर देंगे ये हो जाएगा 61 फंदे एक नमबर काना जी के लिए 72 फंदे हैं एक minus कर देंगे तो ये हो जाएगा 71 फंदे या तो हम एक फंदे plus करके या फिर minus करके हमें 10 के multiple फंदे plus 1 फंदे लाने हैं घेरा बनाने के लिए हमें 10 के multiple फंदे चाहिए और 1 फंदा extra चाहिए तो या तो हम फंदे को बढ़ा दें जैसे यहाँ पर हमने बढ़ाया है या फिर घटा के हमें चाहिए 10 के मल्टिफल फंदे प्लस 1 फंदे तो इसी तरह हम घेरे के लिए फंदे अड़ेस्ट कर लेंगे 96 फंदे हैं या तो हम 5 फंदे माइनस करें या फिर 5 फंदे प्लस करें या तो हम 5 फंदे प्लस करें या फिर 5 फंदे माइनस करें हमको या तो 91 फंदे करें या फिर 100 फंदे यहाँ पर करें इसमें हम या तो 7 फंदे माइनस करें या फिर 3 फंदे प्लस करके इसे 111 कर लें या फिर 101 कर लें तो मैंने घेरे की लंबाई पूरी कर ली है अब हम इसे क्लोच करेंगे तो क्लोच करने के लिए हम एक फंदा बुढ़ेंगे सीधा एक और फंदा बुढ़ेंगे और फिर यहीं से वापस लौट आएंगे उन दूसरी और करेंगे पहले फंदे को स्लिप करेंगे अगले फंदे को सीधा बुनेंगे फिर वापस आएंगे पहले फंदे को स्लिप करेंगे अगले फंदे को सीधा बुनेंगे और फिर next एक फंदे को और ले लेंगे तो सलाई पे तीन फंदे हो गए हम यहीं से टर्न कर लेंगे पहले फंदे को slip करेंगे दो फंदे को सीधा वापस मुड़ेंगे अब की हम चार फंदों को लेंगे पहले फंदे को slip करेंगे और तीन फंदों को हम बुल लेंगे देख हुआ», दो, यानि हर सीधी लाइन में हम एक फंदा एड करते चले जाएंगे, वापस मुरेंगे, पहले फंदे को स्लिप करेंगे, फिर तीन फंदे सीधा वापस मुरेंगे पहले फंदे को स्लिप करेंगे और अब एक फंदा और इसमें एक्स्ट्रा ले लेंगे तो ये हो जाएंगे पाँच फंदे वापस मुरेंगे पहला फंदा स्लिप करेंगे चारो फंदो को सीधा बुन लेंगे वापस मुड़ेंगे पहले फंदे को स्लिप करेंगे और फिर एक फंदा और हम एक्स्टा बुलेंगे तो हमारी ये छे फंदे हो गए वापस मुड़ेंगे पहले फंदे को स्लिप करेंगे फिर शेस फंदो को सीधा बुलेंगे तो इस तरह हर सीधी लाइन में एक एक फंदे हम बढ़ाते हुए टोटल ग्यारा फंदे कर लिए हैं तो यहाँ पे मेरे ग्यारा फंदे हो गए हैं अब हम यही से वापस मुड़ेंगे पहले फंदे को स्लिप करेंगे शेस दस फंदे को सीधा बुलेंगे अब हम राइट साइड में हैं इन टोटल ग्यारा फंदो में से हम दस फंदे घटाएंगे इसके लिए हम पहले फंदे को स्लिप करेंगे अगले फंदे को सीधा बुनेंगे पीछे वाले फंदे को उठा कर आगे वाले पे चरहा देंगे अगले फंदे को सीधा बुनेंगे पीछे वाले फंदे को उठा कर आगे वाले पे चरहा देंगे तो इसी तरह करते हुए ग्यारा फंदों में से हम दस फंदे घटा देंगे ग्यारा फंदों में से हमने दस फंदे को घटा लिया अब फिर हम इस साइड से एक फंदा लेंगे सीधा बुनेंगे, वापस मुडेंगे और फिर पहले फंदे को स्लिप करेंगे अगले फंदे को सीधा बन लेंगे फिर मापस मुड़ेंगे पहले फंदे को स्लिप करेंगे और एक फंदा और ले लेंगे यानि कि तीन फंदा तो फिर हम हर सीधी लाइन में एक एक फंदा बढ़ाते हुए टोटल ग्यारा फंदे करेंगे तो ये तीन फंदे हो गय है, फिर से ये हमारा सीधा लाइन है, पहले फंदे को स्लिप करेंगे, दो फंदो को सीधा बनेंगे, और इधर से एक फंदा ले लेंगे, ये हमारा चौथा फंदा हो गया, इसी तरह हर सीधी लाइन में बढ़ाते हुए हम ग्यारा फंदे कर लेंग कर लिये हैं अब हम वापस मुड़ेंगे पहले फंदे को स्लिप करेंगे शेस दस फंदों को सीधा बुनेंगे यह हम रॉंग साइड में हैं सबी फंदों को सीधा बुन लेंगे अब फिर हम इन ग्यारा फंदों में से दस फंदों को घटा लेंगे पहला फंदा स्लिप करेंगे अगले फंदे को सीधा बुनेंगे पीछे वाले फंदे को उठाएंगे आगे वाले पे चड़ा देंगे नेक्स फंदा सीधा पीछे वाले को उठाएंगे आगे वाले पे चढ़ा देंगे इसी तरह हम एक एक फंदा घटाते हुए दस फंदों को घटा देंगे तो ये देखिए हमारे ऐसे हमारा क्लोज होता जाएगा तो हर ऐसे ही ग्यारा ग्यारा फंदों को हम लेते जाएंगे दस दस फंदों को घटाते जाएंगे ये एक फंदा है फिर एक फंदे से हम हर सीधी लाइन में बढ़ाते हुए ग्यारा फंदे करेंगे और फिर दस फंदों को घटा देंगे तो मैं आपको कम्प्लीट करके दिखाती हूँ देखिए फ्रेंड्स ये हमारा लास्ट कोना है और ग्यारा फंदे हमने कम्प्लीट कर लिया है तो अब हम इन सभी फंदों को ग्यारो फंदों को घटा देंगे दो दो फंदों को हम एक साथ लेंगे पीछे वारे फंदे को आगे वाले पर चलाते जाएंगे इन 11 फंदों को हम घटा देंगे और इसके साथ ही हमारा कान्हाजी का फुशाक त्यार हो जाएगा हमने सभी फंदे घटा दिये ये लास्ट फंदा है इसे ऐसे खीचेंगे बड़ा लूप बना लेंगे इसके अंदर से गोले को निकालेंगे इसे खीच के और खसलेंगे अब इस धागे का हमें कोई काम नहीं है इसे हम काट लेंगे और इसे अंदर की तरफ कर लेंगे अब हमारे जितने भी धागे निकले हुए हैं उन dispi को हम अंदर की तरफ कर लेंगे और फिर हम इसमें तीज बटन लगा देंगे ये देखिए हमारा कानहा जी का पुषाक बनके तैयार हो गया tomorrow तो देखिए fanz कानहा जी का पुषाक बनके तैयार है आशा है आपको पसंद आया होगा तो यदि आपको अच्छा लगा हो तो कृपयाई से लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें अपने दोस्तों में अपने अश्टेदारों में शेयर करें बेल आइकन प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो का नोडिफिकेशन आपको मिलता रहे वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद